दोस्तों, कल jssc ने देर रात एक नोटिस जारी किया और एक, ठीक है, cgl का तो पहले आ गया था, ठीक है, उसके बाद दूसरा नोटिस जारी किया है जे I T O C के बारे में, यानी कि झारखंड औद्योगिक प्रशिक्षण अधिकारी जो हैं, ठीक है, उनके एग्ज़ाम को लेकर के जारी किया है। विज्ञापन संख्या देख लीजिए। और यहाँ पे बोला है इन्होंने कि जितने भी रिजेक्टेड लिस्ट हैं, ठीक है, उनकी लिस्ट दी गई है। बोला गया है झारखंड औद्योगिक प्रशिक्षण अधिकारी प्रतियोगिता परीक्षा 2023, ठीक है, यह के अंतर्गत 10/7 से लेकर के आपका 19/8 के तक फॉर्म भरा गया था, ठीक है। इनमें दूसरा पॉइंट बोला गया है कि आवेदन प्रक्रिया के अंतर्गत केवल प्रारंभिक चरण यानी कि रजिस्ट्रेशन को पूर्ण करने वाले निम्न रजिस्ट्रेशन संख्या को जो है रद्द कर दिया गया है। तो केवल ये रजिस्ट्रेशन किए थे और नेक्स्ट स्टेप जो है फोटो सिग्नेचर पेमेंट वगैरह नहीं किए थे। तो दोस्त ऐसे कैंडिडेट की संख्या कितना है, 766, ठीक है। और फिर बोला गया है कि प्रारंभिक चरण रजिस्ट्रेशन को पूर्ण करने एवं परीक्षा शुल्क भुगतान करने किंतु फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड नहीं करने वाले इतने कैंडिडेट को यहाँ पे रद्द किया गया है, जो फोटो सिग्नेचर अपलोड नहीं किए थे तो पेमेंट भी कर दिए थे। ऐसे कैंडिडेट की संख्या 207 है, ठीक है। और तीसरे प्रकार के कैंडिडेट हैं कि समान नाम है, कि उनका नाम क्या है, सेम है, दो कैंडिडेट का नाम समान नाम, पिता का नाम एवं जन्मतिथि दर्ज कर एक से अधिक ऑनलाइन आवेदन समर्पित करने वाले आवेदकों का उनके द्वारा अद्यतन अंतिम समर्पित किए गए आवेदक को वैध मानते हुए पूर्व में समर्पित निम्न रजिस्ट्रेशन संख्या वाले आवेदकों को रद्द किया जाता है, ठीक है। तो इतने कैंडिडेट को समान नाम और आपका जो है फादर का नेम और आपका डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, सब कुछ सेम डाल दिया था दो दो बार, इसलिए इनको 50 संख्या इनकी भी रिजेक्ट की जाती है। कुल मिला के 1000 कैंडिडेट की संख्या को रिजेक्ट किया जाता है यहाँ पे। और इसका एग्ज़ाम इसी महीने है, ठीक है। तो देखिए अब क्या होता है। jharkhand cgl की जहाँ तक बात है, फिलहाल तो जैसा देखने को मिल रहा है कि अगर इस महीने तक रिजेक्टेड लिस्ट आ जाता है तो आपका दिसंबर में एग्ज़ाम होगा, नहीं तो फिर संभव नहीं है। और अगर दिसंबर में फिर एग्ज़ाम नहीं हुआ तो फिर मालूम नहीं, जनवरी में हो सकेगा तो ठीक, नहीं तो फिर भूल जाइए एग्ज़ाम, ठीक है। दिसंबर या जनवरी में एग्ज़ाम हुआ तो ठीक, नहीं तो फिर भूल जाइएगा एग्ज़ाम इस साल, फिर एक के बाद दिसंबर के बाद, क्योंकि चुनाव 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 एकदम है पूरा भरा हुआ, फिर बोर्ड परीक्षा है, ठीक है। तो देखिए अगर इस बार cgl का एग्ज़ाम होता है तो ठीक, दिसंबर या जनवरी के तक, और नहीं हो पाएगा तो फिर भाई मुश्किल है। मिलते हैं अगले वीडियो में। इसका अगर आपको लिस्ट चाहिए तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में PDF दे रहा हूँ, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you.